आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे व्हाट्सएप के अल्टरनेटिव ऐप्स के बारे में। आ, मतलब कि आप व्हाट्सएप के जगह पे कौन सी ऐसी ऐप्स यूज़ कर सकते हैं जो कि व्हाट्सएप से ज़्यादा सिक्योर हो और अच्छी हो। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है और मैं कई ऐप्स आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि व्हाट्सएप के आप पांच अल्टरनेटिव ऐप्स जो कि आप यूज़ कर सकते हैं जिसमें कि आपको बेटर प्राइवेसी मिलती हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों का जो ऐप है वो सिग्नल है। तो सिग्नल जो ऐप है वो आ, ये आ, यहाँ पे इसमें पहले ही मेंशन है कि take privacy with you, be yourself in every message. तो इनका जो कंसर्न है वो पहला प्राइवेसी ही है, प्राइवेसी इनकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। तो आ, ये इस ऐप की हाइप तब चली जब आ, अभी जल्दी इलॉन मस्क ने ट्वीट करके कहा था कि यूज़ सिग्नल। तो इस वजह से सिग्नल ऐप काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है, इसके काफ़ी ज़्यादा डाउनलोड्स बीते दिनों में हुए हैं। तो इस पर हम लोग आ, आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप आ, क्या कर सकते हैं। तो इसको हम लोग कंटिन्यू करते हैं और कंटिन्यू करने के बाद आपको कॉन्टैक्ट का एक्सेस देना है, सारी चीज़ें मतलब जैसे लॉगिन किया जाता है वैसे आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको अपना नंबर डालना है, नंबर मैं डाल देता हूँ और कर देते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट करने के बाद हमारा ओ टी पी आएगा और जो भी वेरिफिकेशन होना है वो हो जाएगा। तो यहाँ पे जो ओ टी पी है वो वेरीफाई हो चुका है और हमारी जो डी पी है या फिर जो भी पिन यहाँ पे आपको पहले मांगता है प्राइवेसी के लिए, तो वो आपको पिन लगा देना है। मैंने यहाँ पे लगा दिया। और ये ऐप मतलब सिक्योरिटी कंसर्न है तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है और आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो हमारा पिन भी सेट हो चुका है, तो पिन सेट हो चुका है। तो अब आप सोच सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा मतलब प्राइवेसी पे इन लोगों ने ध्यान दिया है। अब सिग्नल पे हम लोग आ, जो भी आपका कॉन्टैक्ट है उस पर हम लोग सर्च कर सकते हैं। आ, जैसे कि अभी तो मेरे कॉन्टैक्ट में कोई भी <laughs> सिग्नल यूज़ नहीं कर रहा है, बट आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और एडिट पे जाके आप अपनी नंबर या फिर जो भी है वो लिख सकते हैं कि आ, मतलब जो भी अगर कॉन्टैक्ट यूज़ करेगा तो उसका आ जाएगा। तो आ, अभी तो कोई यूज़ नहीं कर रहा है ज़्यादातर लोग, लेकिन आप अगर यूज़ करना स्टार्ट करें अपने फ्रेंड्स को आ, आप सलाह दें कि मतलब ये वाला ऐप यूज़ करो तो हो सकता है मतलब फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो सकता है। और यहाँ पे आप देखिए युगल सिंह पे जब मैंने टैप किया तो यहाँ पे ढेर सारी चीज़ें मतलब हम लोगों को मिल जाता है। अपीयरेंस थीम सेट कर सकते हैं, स्टोरेज देख सकते हैं, चैट्स एंड मीडिया, सारी चीज़ें ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है, आप इसे ट्राई कर सकते हैं ज़रूर से। तो अब हम लोग चलते हैं दूसरे ऐप की तरफ। दूसरा ऐप है टेलीग्राम। तो टेलीग्राम जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ऐप है और इसका जो मतलब हाइप है उसे बताने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ऐप है और व्हाट्सएप के बाद सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो कि मैसेजिंग ऐप है वो टेलीग्राम ही है। और इस पे आपको ग्रुप में जो लिमिट मिल जाती है वो लगभग दो लाख लोग ऐड हो सकते हैं एक ग्रुप में। तो टेलीग्राम में स्टडी ग्रुप्स चलते हैं, मूवी के ग्रुप्स होते हैं और मतलब ढेर सारी चीज़ों के ग्रुप्स होते हैं, ऐप्स के भी ग्रुप होते हैं। वहाँ पे ऐप्स के ए पी के फाइल्स अपलोड होते हैं, मॉड ऐप ए पी के अपलोड होते हैं। और स्टडी में तो वीडियोज़, फाइल सारी चीज़ें अपलोड होती हैं। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगती है कि जैसे let suppose मैंने किसी को एक फ़ाइल भेजी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें अगर आप कोई भी फाइल किसी के पास सेंड करते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन रहते हैं, या तो आप कंप्रेस करके फ़ाइल को भेज सकते हैं या फिर ओरिजिनली फ़ाइल भी भेज सकते हैं, और उस फाइल का साइज़ कितना भी हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे लोग मूवीज़ तक शेयर कर देते हैं एक एक दो दो जी बी की, तो आप सोच सकते हैं कि मतलब ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है और व्हाट्सएप पे यही लिमिट हो जाती है। और व्हाट्सएप में जो ग्रुप में लिमिट होती है वो ग्रुप की लिमिट होती है दो दो सौ या फिर ढाई सौ के आसपास, मगर इसमें दो लाख है। तो ये एक अच्छा कंसर्न है और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है ऐप। अगर आप व्हाट्सएप के अलावा कोई ऐप यूज़ करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम यूज़ कर सकते हैं और टेलीग्राम पे आप चैट भी ईजिली कर सकते हैं किसी से भी। आ, मतलब इस पर चैटिंग वाला जो आ, मतलब आप कह सकते हैं कि एक्सपीरियंस मेरा काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है। और मूवीज़ वूवीज़ भी आप ऐसे लिंक शेयर कर सकते हैं डायरेक्टली, तो उसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इस वजह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आपको स्टिकर स्टिकर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे मिल जाते हैं। जैसे ये स्टिकर मैंने भेजा है तो ये बड़ा होके जाएगा आ, ये तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा मुझे लगा और इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने थर्ड एप्लीकेशन के बारे में। थर्ड है I M O. तो I M O basically जाना जाता है अपने वीडियो कॉल्स के लिए। और यहाँ पे हम लोग पहले लॉगिन कर लेते हैं। इसमें लॉगिन करना बिल्कुल सिंपल है, व्हाट्सएप की तरह ही है, तो आप इसे लॉगिन कर सकते हैं वैसे टिपिकल। और जैसे ही ये वेरीफाई हो जाएगा, अभी ऑटोफिल कोड हम लोग कर देते हैं। तो यहाँ पे आ, ये जो I M O है ये वीडियो कॉल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहा है, लेकिन इसमें चैटिंग का भी एक्सपीरियंस मैंने फील किया है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अभी हम लोग चलते हैं और यहाँ पे आप देखिए कि फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स या फिर ऐसा कुछ ग्रुप है जो कि पहले मैं एडेड हूँ और मैंने बहुत पहले इस पर डी पी लगाई हुई थी। और इस पर आप बात भी कर सकते हैं। Let suppose मैं प्लस पे टैप करता हूँ, न्यू चैट करता हूँ और यहाँ पे आप देखिए कि जितने मेरे कॉन्टैक्ट्स हैं वो सारे यहाँ पे आ गए हैं। और जितने लोगों से मैंने पहले बातें की हैं, तो अगर मैं किसी को बात करना चाहता हूँ तो उस पर टैप करके हम लोग बात कर सकते हैं। और इसमें एक फ़ीचर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, आ, वो ये है कि आ, इसमें वीडियो कॉल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती हैं। अगर कम नेटवर्क में भी है तो भी आपकी जो वीडियो कॉल्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में हो जाएंगी और चैटिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से होती है। इसमें आप फ्रेंड्स भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि आ, ये पीपल you may no, तो यहाँ पे एक्सेप्ट एक्सेप्ट या फिर रिमूव आप कर सकते हैं। तो let suppose इनका मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ, तो एक्सेप्ट, और हम लोग अब चैट यहाँ पे ईजिली कर सकते हैं। चैट लिखा है तो चैट पे हम लोग टैप करेंगे और यहाँ पे आप इजीली चैट कर सकते हैं। तो ये भी एक ऐप है जिसे आप कंसीडर कर सकते हैं। तो अब हम लोग अपने थर्ड एप्लीकेशन पे बढ़ते हैं जो कि है वाइबर। तो वाइबर आप यूज़ कर सकते हैं बात करने के लिए, आ, लेकिन सामने वाला भी वाइबर यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पे लिखा है welcome to Viber, free messages and call with end to end encryption. तो ये सारी ऐप जो है सिक्योरिटी पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, तो इस वजह से अगर आप व्हाट्सएप छोड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप आप छोड़ के ये सारी एप्लीकेशंस यूज़ कर सकते हैं। तो ठीक है, और इसको हम लोग इस पर भी लॉगिन कर लेते हैं अभी पहले। और वाइबर एक्टिवेट हो रहा है और ऑटोफिल कोड यहाँ पे हाँ ओ टी पी रिसीव होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा देता है। तो अभी तो यहाँ पे ये जो है वो हो चुका है। अब हम लोग नेम अपना सेट कर देते हैं और हम लोगों को डी ओ बी भी यहाँ पे फिल करनी है। तो डी ओ बी क्यों मांग रहा है मुझे नहीं पता। ओके, कुछ भी डाल देते हैं। ओके, तो हम लोग प्रोसीड करते हैं और अलाउ कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको ढेर सारी परमिशंस मांगेगा, तो यहाँ पे आप वेरीफाई कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपके कॉन्टैक्ट्स में जो भी अगर होगा तो यहाँ पे आप उससे मतलब कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका कोई मोर पे आप जाएंगे और यहाँ पे कॉल्स और सारी चीज़ें आपको इनवाइट इनवाइट लिख के आ रहा है, तो आप अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करके यहाँ पे चैट कर सकते हैं और कॉल भी कर सकते हैं। चैट्स का अलग ऑप्शन है, कॉल्स का भी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सिंपली चैट या फिर बातें कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स से। तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऐप है, कंसिडर कर सकते हैं व्हाट्सएप के अल्टरनेटिव में। तो अब हम लोग बात करेंगे अपने फिफ्थ ऐप के बारे में जो कि है जियो चैट। तो अब ये फिफ्थ इसको मैंने इसलिए रखा है क्योंकि ये लिमिट इसमें ये लग जाती है कि अगर आप जियो की सिम यूज़ करते हैं तभी ये जियो चैट जो है वो काम <laughs> करेगा। तो आ, मुझे जहाँ तक पता है, बाकी हो सकता है अलग आ, सिम के लिए भी काम करे, लेकिन आ, मुझे नहीं लगता अगर आप जियो की सिम नहीं यूज़ करें तो आप जियो चैट यूज़ करना चाहेंगे, लेकिन ये भी आप एक ऐप को कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना नाम फिल कर देता हूँ और युगल सिंह और मेल, ओके। तो फ़ोटो भी आप ऐड कर सकते हैं, मैंने अभी ऐड नहीं किया है। तो अभी सबमिटिंग दिखा रहा है और ये सबमिट हो जाए उसके बाद हम मैं आपको दिखाता हूँ इसमें भी आ, कैसा इंटरफेस रहता है और कैसे इसे यूज़ करना है।
सो, अभी ये आ, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था नेटवर्क का, तो आ, अभी लॉगिन हो चुका है। और यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, जैसे स्टोरीज़ है उस पर आप जाके ढेर सारी चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हैं। जियो चैट में चैनल्स हैं तो चैनल्स आप ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पे आपको न्यूज़ अपडेट्स, क्रिकेट अपडेट्स सारी चीज़ें मिल जाएंगी जैसे आप ज्वाइन करेंगे वैसे, और शॉपिंग अपडेट्स भी मिल जाएंगी। तो यहाँ पे आप देखिए कि जियो चैट चैनल जो है वो मैसेजेस आए हैं हैप्पी दिवाली और सारी चीज़ें, तो ये आ, इनका जो जियो चैट चैनल है वो भी आपको अपडेट्स देते रहेंगे टाइम टू टाइम। अब इसका जो यूज़र इंटरफेस है वो बिल्कुल सेम टू सेम आपको व्हाट्सएप की तरह लग रहा होगा, मुझे भी लग रहा है, आ, लगता है इन लोगों ने कॉपी किया व्हाट्सएप का, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें अलग हैं इसमें। तो इस पे भी आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली को इनवाइट करिए और इस पे चैट आप कर सकते हैं। बाकी आ, जो कि प्राइवेसी पॉलिसी की बात है, आखिरी में हम लोग बात कर लेते हैं। तो प्राइवेसी पॉलिसी का सीन ये है कि आप आ, कभी भी ये नहीं जान सकते हैं कि कौन सी ऐप आपका डेटा चुरा रही है, क्योंकि हम लोग अभी इतने एडवांस या फिर इतने ज़्यादा नहीं जान जानकार हुए हैं कि हम लोग जान सके कि कौन सी कंपनी हमारा डेटा चुरा रही है। और आजकल हमारा डेटा चुराया जा रहा है और आप उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आपको आ, मैंने पांच अल्टरनेटिव ऐप्स बताया, अगर आपको मन है तो आप डाउनलोड कर लीजिए, वरना आप व्हाट्सएप भी यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.